नाबालिक से चार साल तक दुशकर्म करने के बाद उसकी फोटो और वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल करने के मामले में अजमेर पोक्सो एक्ट न्यायाले संख्यादों ने एहम फैसला सुनाते हुए आरोपी को दस साल के कठोर कारावास की सजा सुनाई है। साथ ही इस मामले में आरोपी पर पचास हजार रुपे का आर्थिक दंड भी लगाया गया है। इस मामले की सुनवाई के दोरान अभ्योजन पक्ष की ओर से 14 गवाह और 23 दस्तावेज पेश किये गए। जिसके आधार पर न्यायाले ने आरोपी को दोशी मानते हुए सजा का एलान किया। यह मामला अजमेर के सिविल लाइन थाना क्षेत रका है जब पीरित के परिजनों ने 10 मार्च 2018 को इसकी शिकायत दर्ज कराए। पीरिता को इसकी जानकारी सोशल मीडिया पर डाली गई वीडियो फोटो से मिली। इसके बाद पुलिस ने इस मामले में आरोप को देखते हुए आरोपी पर नर्मी नहीं बरती जा सकती थी। जिसे ध्यान में रखते हुए आरोपी को 10 साल के कठोर कारावास की सजा सुनाई गई है। इस मामले में आरोपी पर 50,000 का आर्थिक दंड भी लगाया गया है। इस पर इसका वाटसप पर इसने असलिर्श वीडियो गरह डाल दिया तो पिडाता की जो सहीली को जब ये वीडियो मिले और को पोटो मिली तो इसके बारे में आपने परिवार को बताया जिस में इसकी बैन पपीडिता की बड़ी बहनने मुख्दमा-दर्ज कराया सीवला प्राइब बच्चों के साथ जो गटनाए बढ़ रही है समाज में इसके परती देखते वे नियाले ने कोई भी नरम नुक नहीं अपनाया है और जिसको दस साल का कटोर कारावास दिया है इसमें अभियोजन की और से कुल तेज़ दस्तावे स्में 14 गवा प्रदिशित हुए जो हमारी और से पेश होए है इसमें और इसमें जो मेडिकल जो है वो पुष्टी हुए है वो मेडिकल जो है इसका डी एने व एफेसल मिलान आया है जिसके आदार पे विशेश रूप से नयले ने टिपड़ी किये और इसको सजा सुनाई है विकरम सिंग्सेखाउत पौक्